Om हमारे शास्त्रों में आता है कि जब सृष्टि की रचना हुई तो उस वक़्त जो पहला स्वर निकला वह Om Om था वह, और इसे वेदों में ब्रह्म मंत्र कहा गया है। श्रीमद् भागवत Gita भी वेदों का ही सार है और भगवान श्री कृष्ण अर्जुन का प्रश्न होता है कि हमें अंत में परम गति मिले, किसका ध्यान करें? क्योंकि Gita में कहा गया है अंत मति सो गति। तो वह उसे फिर वही Om का स्मरण कराते हैं कि Om ब्रह्म मंत्र है। जब ब्रह्मांड की रचना हुई तो उस वक़्त पहला स्वर Om निकला और भगवान कहते हैं कि Om का उच्चारण करने से, Om का ध्यान करने में सेकंड से भी कम लगता है। इसी तरह हमें अपने प्राण त्यागने में भी सेकंड से भी कम क्षण भर लगता है। और Om अक्षय ब्रह्म है, तो उसे कहते हैं कि सारे योगों से बड़ा योग तू भक्ति योग अपना अर्जुन है, एक अक्षर का ब्रह्म मंत्र तू Om Om को गा अर्जुन। Om का ध्यान करने में सेकंड से भी कम लगता है और देह त्यागने में भी सेकंड से भी कम समय लगता है। तो इस प्रकार हमें Om का सदा ध्यान रखना चाहिए और अपने कर्म भी करते रहना चाहिए, क्योंकि Om एक ब्रह्म मंत्र है, वह हमें ब्रह्म से हमारे जीव को मिलन करा देता है। लेकिन एक शर्त ये भी है, भगवान ही कहते हैं कि Om का ध्यान भी अंतकाल में उसी को आएगा जिससे जीवन में om का ध्यान करने का, ब्रह्म का ध्यान करने का, अपनी जीव आत्मा को ब्रह्म से मिलाए रखने का अभ्यास होगा। तो इसी प्रकार प्रेमियों, प्रभु प्रेमियों, हमें जो है सदा अपना कर्म भी करते रहना चाहिए और om का भी ध्यान रखना चाहिए, उसको सदा अपने मन में स्थान देना चाहिए, तभी अंतकाल में हमें om का ध्यान आएगा और हमारा जो है परम गति मिलेगी। और।